So hello and welcome back to my channel guys. तो यार क्या हाल है आप सबका, I hope आप सब अच्छे होंगे। तो पिछली स्टोरी कैसी लगी, और जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हैं वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस कर दो ताकि आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो यार ये स्टोरी कैसे जा रही है मुझे कमेंट में ज़रूर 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 बताना और मेरे चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लो। तो यार आप लोगों को याद होगा स्टोरी कहाँ तक पहुँची थी। मैं स्टोरी में बता दूँ तो vaishali अपने घर पे गई थी जहाँ पे अक्षिता भी आई थी। काफ़ी ज़्यादा तमाशा हुआ था। तो अक्षिता vaishali को लेके जाना चाहती थी बट vaishali नहीं जाना चाहती थी। तो vaishali मतलब अक्षिता को मना कर देती है कि नहीं मैं आऊँगी, क्योंकि vaishali के दादाजी जी होते हैं जो वो ड्रामे करते हैं कि उन्हें काफ़ी ज़्यादा चोट आई है, इस वजह से vaishali रुकने को तैयार हो जाती है। बट फिर vaishali को अक्षिता की बहुत ज़्यादा याद आ रही होती है, तो इतनी ज़्यादा याद आ रही होती है कि फिर वो जाने का नाम ही नहीं लेती। तो vaishali मतलब कि vaishali तो बहुत ज़्यादा मिस कर रही होती है, मतलब vaishali को अक्षिता की बहुत ज़्यादा याद आती है। बट फिर अक्षिता को vaishali कॉल लगाती है बट अक्षिता कॉल उठाती नहीं और अक्षिता किसी काम से बाहर चली जाती है। तो फिर सुबह के टाइम vaishali अपने शूटिंग के लिए निकलती है तो पीछे कुछ लोग लग जाते हैं विराज की, मतलब विराज और उनकी गर्लफ्रेंड के साथ, मतलब क्या हो गया था कि मतलब वन नाइट स्टैंड लगा था, तो इसी वजह से वो लड़की बहुत ज़्यादा गुस्सा हुए थे। तो फिर विराज तो वहाँ से बच जाता है बट फिर आगे उन्हें मतलब विराज को वो लड़की मिल जाते हैं। तो जब विराज को वो लड़की मिल जाते हैं तो विराज फिर काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं, क्योंकि विराज तो काफ़ी टेंशन के साथ मतलब बाहर निकलता है कि कहता है कि vaishali तुम टेंशन मत लो, मैं सबको देख लूँगा, तुम टेंशन मत लो। तो विराज काफ़ी ज़्यादा मतलब एटीट्यूड के साथ निकलता है बाहर और विराज जाता है तो वहाँ पे ढेर सारे लोग होते हैं। तो यार ये अब एक अकेला बंदा इतने सारे लोगों को तो मार नहीं पाएगा, तो क्या है विराज सबसे लड़ने की कोशिश करता है बट इतने सारे लोग होते हैं तो नहीं हो पाता है, विराज पकड़ा जाता है। तो जब विराज पकड़ा जाता है तो vaishali बहुत ज़्यादा घबरा जाती है, बहुत ज़्यादा डर जाती है कि अब क्या करें। तो vaishali अक्षिता को कॉल लगाती है, तो बहुत ज़्यादा कॉल लगाती है बट अक्षिता तो कंट्री में है ही नहीं, वही वो कहीं गई हुई है। तो अक्षिता का कॉल नहीं लगता। तो vaishali फिर पुलिस को फ़ोन लगाने की कोशिश करती है। तो जैसे ही वो पुलिस को फ़ोन लगा रही होती है तभी उसके कार की गेट खुलती है और उसे एक लड़का बाहर खींचते हुए लेके आता है। तो बाहर खींचते हुए लेके आता है तो वो लड़की कहते हैं कि यार ये कितनी मस्त है लड़की है, मतलब कि वो लोग कहते हैं मतलब vaishali तो होती ही खूबसूरत है। तो उन लोग वो मतलब वो लोग vaishali को देखते हैं और कहते हैं कि यार ये कितनी मस्त है। तो विराज गुस्से से कहते हैं छूना भी मत, मेरी बहन है, सोचना भी मत कुछ ऐसा वैसा करने का। तो अब विराज ने जो उसकी मतलब उनकी गर्लफ्रेंड के साथ किया है तो इसके बाद उम्मीद है कि वो उसकी बहन, और विराज ने ये बोल दिया कि vaishali उसकी बहन है तो बदला लेने के लिए वो लोग कुछ भी करेंगे।
तो वो लोग वैशाली से बदतमीज़ी करना स्टार्ट कर देते हैं। तो मतलब कि लोग वैशाली से काफ़ी ज़्यादा बदतमीज़ी करने की कोशिश करते हैं। तो वैशाली बहुत ज़्यादा घबराई हुई होती है और विराज भी फंसा हुआ होता है क्योंकि काफ़ी सारे लोग होते हैं, मतलब उनके काफ़ी सारे दोस्त होते हैं, तो कुछ कर नहीं पाते। विराज काफ़ी कोशिश करता है कि वो वैशाली को मतलब कि इधर से निकाल दे, कुछ हो ना पाए, बट नहीं हो पाता है। तभी वैशाली काफ़ी ज़्यादा उसको चोट आ जाती है उन लोगों के चक्कर में, मतलब वो लोग वैशाली से बदला रहे होते हैं, बट उन्हें पता होता है कि वैशाली की इसमें कोई गलती नहीं होती है, बट फिर क्या ही कह सकते हैं। तो फिर वैशाली को मतलब वैशाली के फेस पे चोट लग जाती है। तभी मतलब वो लोग बदतमीज़ी करने की और कोशिश कर रहे होते हैं, वैशाली के पास आ रहे होते हैं। तभी बहुत सारे लोग आते हैं जो काले कपड़े में होते हैं और सारे आके उन सारे लड़कों के पाँव पे गोली मार देते हैं ताकि वो सब भाग ना सके या फिर लड़ाई ना कर सके। तो वो काले कोट वाले अक्षिता के लोग ही होते हैं, क्योंकि यार मतलब अक्षिता क्या होता है कि वो कहीं भी चली जाए बट वो उसके होते हुए ना वैशाली को एक खरोच तक नहीं आ सकती। हालांकि उसके थोड़े चोट तो लगी गई थी, बट फिर वो लोग आके उसको गोली मार देती क्योंकि वो लोग जिंदा ही पकड़ेंगे। और अक्षिता बदला लेगी अच्छे से, क्योंकि उसकी वैशाली को कोई छुए और अक्षिता छोड़ दे, ये तो इम्पॉसिबल का काम है। तो अब उन लोगों के पाँव पे गोली मार दी जाती है और सारे कोर्ट वाले आ जाते हैं। तो वैशाली ये देख के बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील करती है क्योंकि उसे पता है ये उसी के आदमी है, मतलब अक्षिता के आदमी है और उसके भी। तो वैशाली को अब काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स फील होता है। तो यार मतलब देखो ये कोई फिल्म तो है नहीं ना कि एक अकेला बंदा किसी को भी मार दे। तो विराज तो कुछ कर नहीं सकता क्योंकि वहाँ काफ़ी लोग थे, तो विराज अकेला कर ही क्या लेता।
तो तभी वहाँ पे एक स्पोर्ट कार आके रुकती है। तो उस कार से अभिनव उतरता है और अभिनव आके वैशाली पास कहते है कि वैशाली तुम ठीक तो हो ना? तो वैशाली कहती कि हाँ हाँ मैं ठीक हूँ, लेकिन अक्षिता कहाँ है? वो चारों तरफ नज़र घुमाती है, उसे अक्षिता कहीं नज़र नहीं आती और उसे पता भी नहीं है कि अक्षिता मतलब दूसरी कंट्री चली है। तो फिर मतलब कि उसे नहीं दिखती। तो वैशाली पूछती है कि अक्षिता कहाँ है? तो मतलब अभिनव कहते हैं कि वो अक्षिता देश से बाहर गई है। तो वैशाली कहती है कि अभी कल ही तो वो आई थी, तो कब चली गई वो, अभी कल ही तो आई थी ना। तो अभिनव कहते हैं कि हाँ वो सुबह ही चली गई थी, उन्हें कुछ ज़रूरी काम था इसलिए वो चली गई थी। तो वैशाली कहती है कि अच्छा तो तुम्हें कैसे पता चला कि मैं मुसीबत में हूँ और तुम इतने मतलब तुम्हें कैसे पता चला, और तुम्हें कैसे पता चला मतलब मैं प्रॉब्लम में हूँ, तुम कैसे आ गए यहाँ पे? तो अभिनव कहते हैं कि एक्चुअली वो दीन है तो आपके पीछे
सारे बॉडीगार्ड्स लगाए हैं आपकी सेफ्टी के लिए। वो लोग आप मतलब कि शो नहीं कराते, बट आपके पीछे पीछे हमेशा लगे रहते हैं, क्योंकि दी को पता है कभी ना कभी कोई भी प्रॉब्लम में आप फंस जाओगे तो वो बॉडीगार्ड्स काम आएंगे। तो बस जैसे ही आप प्रॉब्लम में थी तो बॉडीगार्ड्स ने भाई मतलब कि दी को कॉल किया और दी ने मुझे कॉल किया और यहाँ पे आने को बोला, तो बस मैं आ गया। तो वैशाली कहती है अच्छा, बट मैंने अक्षिता को कॉल किया था तो मेरा कॉल तो उसने नहीं उठाया। तो अभिनव कहता है कि भाभी बात ये है ना कि दी अभी अभी पहुँची होंगी और जब आपने कॉल किया होगा ना तो वो फ़्लाइट में होंगी, इसीलिए मतलब आपकी कॉल नहीं लगी होगी, तो आप चाहें तो अभी भी कॉल कर सकती हैं, मतलब आप कॉल कर सकती हैं क्योंकि अब वो पहुंच गई हैं और उन्होंने मुझे भी तो कॉल किया है ना। तो इससे ये साफ जाहिर होता है कि अब आप कॉल करेंगे तो आपका कॉल लग सकता है, मतलब लग जाएगा, ऑब्वियसली लग ही जाएगा। तो वो वैशाली कहती है कि अच्छा ठीक है मैं कॉल कर लूँगी, लेकिन अभी यहाँ से चलते हैं। तो वो विराज की तरफ देखती है जो कि मतलब खड़ा होकर उन लोगों की बातें सुन रहा होता है। तो वैशाली को विराज पे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है, मतलब बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि ये सब विराज की वजह से ही हुआ है। मतलब कि मतलब इतनी ज़्यादा बदतमीज़ी वैशाली से बस विराज की वजह से ही किसी ने की है। तो विराज को गुस्से से देख रही होती है वैशाली और उससे बहुत ज़्यादा नाराज़ भी होती है। तो विराज शर्मिंदा होकर मतलब अपना सिर नीचे झुका लेता है और वैशाली से कहता है I am sorry. तो वैशाली उस शैतान को देख रही होती है जो मतलब इतना ज़्यादा मतलब बदतमीज़ है इस किस्म का है और अभी वो इतना ज़्यादा इनोसेंट बनने की कोशिश कर रहा है। तो वैशाली उसको गुस्से से देखती है, फिर उसकी नज़र उसके घाव पे पड़ती है जो कि उन लड़कों ने दिया है विराज को। तो वो देखती है उसे काफ़ी ज़्यादा चोट आई होती है। तो वैशाली कहती है ठीक है पहले जाके तुम अपना इलाज करवा लो, तुम्हें इलाज की सख्त ज़रूरत है, तुम्हें काफ़ी ज़्यादा चोट आई है। तो विराज कहते हैं नहीं नहीं मैं ठीक हूँ, तुम टेंशन मत लो, मैं ठीक हूँ, चलो मैं तुम्हें सेट तक छोड़ देता हूँ। तो विराज अभिनव को घूरते हुए कहता है। तो अभिनव कहते हैं नहीं भाभी जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं डायरेक्टर से बोल के आज की शूटिंग ही रुकवा देता हूँ, आप टेंशन मत लो भाभी, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। देखो आपकी फेस पे भी चोट लगी है, तो मतलब ज़्यादा चोट तो नहीं लगी होती, हल्का सा रेड कलर का निशान होता है। तो वैशाली कहती कि हाँ ठीक किया तुमने, अच्छा हुआ, मेरा मन भी नहीं था आज शूटिंग पे जाने का, टेंशन मत लो। तो मतलब कि अभिनव कहता है ठीक है भाभी आप मत जाओ, मैं रुकवा देता हूँ, आप बस हुक्म करो, ठीक है मैं कॉल करता हूँ। तो फिर अभिनव कहता है ठीक है भाभी अब तुम आप चलो, आप घर चलो, आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही, आप थोड़ा आराम कर लो, रेस्ट कर लो। तो वैशाली कहती है हाँ हाँ घर ही चलना है, मैं बस अपना फ़ोन रख लूँ। और वो अपना फ़ोन लेती है और अभिनव के कार की तरफ चलने लगती है। तभी पीछे से उसका हाथ पकड़ लेता है कोई।
तो वैशाली जब पीछे मुड़ती है तो उसका हाथ विराज ने पकड़ा होता है। तो विराज ने ऐसे हाथ पकड़ लिया तो वैशाली पीछे मुड़ के देखती है और वो काफ़ी कंफ्यूज होकर विराज को देख रही होती है कि उसे समझ में नहीं आती है आखिर विराज को क्या हो गया, वो ऐसे मेरा हाथ क्यों पकड़ लिया है, मतलब उसने ऐसे मेरा हाथ क्यों पकड़ा है, ऐसे क्या हो गया। तो विराज वैशाली को देखते हुए कहते हैं तुम मेरे साथ चलोगी, समझ आ रही है। तो अभिनव आता है और कहता है कि नहीं भाभी तुम्हारे साथ नहीं जाएंगे क्योंकि वो तुम्हारे साथ सेफ़ नहीं है और तुमने ये देख ही लिया होगा कि भाभी तुम्हारे साथ सेफ़ नहीं है, इसलिए भाभी मेरे साथ चल रही है घर। तो विराज गुस्से से अभिनव की तरफ देखते हुए कहते हैं कि मेरी बहन मेरे साथ जाएगी, समझ आ रही है। विराज काफ़ी ज़्यादा गुस्से से कह रहा होता है। तो अभिनव कहते हैं नहीं मेरी भाभी है, वो मेरे साथ जाएंगी, मेरे साथ जाएंगी, मेरे घर जाएंगी। और ऐसे कहते हुए विराज के पास जाके खड़ा हो जाते हैं और घूरने लगते हैं। वो दोनों एक दूसरे को घूरने लगते हैं, मतलब कि वो दोनों अब एक दूसरे से लड़ाई करने वाले होते हैं। तभी वैशाली को समझ आ जाती है कि यार सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब लग रही है, मतलब अभी लड़ाई झगड़ा हो जाएगा। तो वैशाली जाके उन दोनों के बीच खड़ी हो जाती है और कहती है तुम दोनों चुप हो जाओ, शांत हो जाओ, मुझे गुस्सा मत दिलाओ, ठीक है। तो दोनों चुप हो जाते हैं और वैशाली कहती है देखो अभिनव, अभी मैं विराज के साथ जा रही हूँ, ठीक है, जब अक्षिता आ जाएगी ना तो मैं उस वक्त आ जाऊँगी, अक्षिता के बिना वैसे भी मुझे घर पे अच्छा नहीं लगेगा तो मैं क्या करूँगी जाके। तो विराज मतलब अभिनव को समझाते हुए वो कहते हैं कि ठीक है अभी मैं विराज के साथ चली जाती हूँ, क्योंकि वैशाली को पता होता है कि अगर वो अभिनव के साथ जाएगी तो उसका पागल भाई जो सन की भाई है विराज, वो कोई ना कोई पंगा करेगा और वो अभिनव के साथ उसे जाने भी नहीं देगा। और वो नहीं चाहते कि इन दोनों की लड़ाई हो और या फिर कोई झगड़ा लड़ाई हो या फिर ये दोनों एक दूसरे से मारपीट करें, क्योंकि अभिनव अभी अभी रिकवर हुआ है। तो वैशाली नहीं चाहती है कि विराज से लड़ाई हो और अभिनव को अभी ज़्यादा चोट लगे, क्योंकि यार अभिनव को अभी कुछ ही टाइम पहले एक्सीडेंट हुआ है तो यार इतना जल्दी उसका चोट ठीक नहीं होगा। तो इसीलिए वैशाली परेशान होकर कहती है कि नहीं अभी मैं विराज के साथ चली जाती हूँ, अभिनव मैं नहीं चाहती मतलब कोई लड़ाई झगड़ा, इसलिए वो नहीं चाहती थी कि कोई इशू हो यहाँ पे। तो मतलब कि तो मतलब वैशाली कहती है कि अभी मुझे विराज के साथ जाना ही ठीक रहेगा क्योंकि यार इन दोनों में लड़ाई वड़ाई नहीं चाहती हूँ मैं। तो फिर मतलब अभिनव कहता है लेकिन भाभी आपकी सेफ्टी का क्या। तो मतलब अभिनव बीच में ही बोलता रहता है। तो विराज कहता है कि तुम टेंशन मत लो, मैं मेरी बहन का ख्याल रख लूँगा, तुम्हें ज़्यादा बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, मैं मेरी बहन का ख्याल रख सकता हूँ। तो अभिनव ने कहा कि हाँ जैसे अभी रखा था ना, मैंने देखा कितना अच्छे से तुम मेरे भाभी का ख्याल रखते हो। और एक बात बता दो ना, तुम्हारी जानकारी के लिए बता दूँ, अगर वैशाली भाभी को एक खरोच तक आती है ना या फिर वैशाली भाभी के साथ कुछ भी होता ना, तो विराज तुम सोच भी नहीं सकते, मेरी दी तुम पूरे सचदेव फैमिली को दिन में तारे दिखा देती, क्योंकि वैशाली भाभी को एक खरोच आती है ना तो अक्षता दी ना मतलब कि छोड़ती नहीं किसी को। और तो फिर इतना कहते ही विराज गुस्से से मतलब अभिनव की तरफ आता है और गुस्से से कहते हैं कि तुम दोनों चुप रहो, ठीक है, ज़्यादा बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं देख लूँगा, मैं मेरी बहन का ख्याल रख सकता हूँ। तो फिर क्या होता है कि मतलब उन दोनों में अब लड़ाई मतलब बहस होना चालू हो जाती है। तो फिर वैशाली देखती है कि यार काफ़ी ज़्यादा लड़ाई होने वाली है इन दोनों की, तो आपस में बहस कर रहे होते हैं। तो विराज कहता है कि देख लूँगा देख लूँगा, सबको देख लूँगा मैं, तो क्या कर लेते हो। तो अभिनव कहते हैं कि हाँ बट मेरी भाभी को एक खरोच भी नहीं आनी चाहिए, मैं बता रहा हूँ। तो विराज कहता है कि मेरी बहन है वो, समझ आ रही है। तो वैशाली देखती है कि यार इन दोनों में तो लड़ाई ख़त्म ही नहीं हो रही। तो वैशाली विराज का हाथ पकड़ के कार की तरफ लेके जाने लगती है और कार की तरफ लेके जाके उसमें बैठ जाती है। तो कार में लेके बैठ जाती है, तभी मतलब अभिनव सारे बॉडीगार्ड्स को इशारा करता है, तो वो वैशाली के कार के पीछे जाने लगते हैं, क्योंकि अब बॉडीगार्ड्स वैशाली के पीछे पीछे रहेंगे, क्योंकि अब उनकी सेफ्टी ज़्यादा, मतलब वैशाली की वैसे भी बॉडीगार्ड्स पीछे थे बट अब मतलब दिखेंगे भी पीछे, पहले तो मतलब छुप छुप के थे बट अब सामने से हो गए, क्योंकि अक्षिता ने ऑर्डर दिया है उन लोगों को कि अब वैशाली को खरोच तक नहीं आनी चाहिए। तो फिर कार में बैठती है तो वैशाली अपना फ़ोन चेक करती है, तो उसमें देखती है कि मतलब अक्षिता के बहुत सारे मिस्ड कॉल्स होते हैं। तो वैशाली जब अक्षिता की मिस्ड कॉल देखती है तो उसके चेहरे पे एक बड़ी सी स्माइल आ जाती है, काफ़ी बड़ी सी स्माइल आ जाती है और मुस्कुराने लगती है, मतलब खुश हो जाती है। तो विराज कहते हैं ज़रूर उस अक्षिता का मैसेज होगा या फिर कॉल होगा। तो देखते हैं तो मिस्ड कॉल होता है, मतलब ये कहते हैं कि ज़रूर पता नहीं उसने मेरी बहन पे क्या जादू कर दिया है, मतलब मेरी बहन हमेशा पागल रहती है उसके पीछे। तो वो आंखें तिरछी करके घूरने की कोशिश कर रहा होता है कि आखिर क्या है। तो देखते हैं कि वो मतलब अक्षिता के मिस्ड कॉल आता है, तो वो बड़बड़ाते हुए वैशाली की तरफ देखता है और कहता है कि क्या लोग प्यार में इतने पागल हो जाते हैं कि एक मिस्ड कॉल देख कर ही मतलब खुशी का ठिकाना नहीं रहता। तो मतलब कि अक्षिता वैशाली की तरफ घूर रहा होता है और फिर वैशाली कहती क्या हो गया, उन लोगों ने तुम्हारे सर पे भी मारा है क्या जो तुम ऐसी अपने ही में मतलब बड़बड़ाया जा रहा था। तो वैशाली उसको देखती है बड़बड़ाते हुए, तो वैशाली कहती है कि लगता है उन लड़कों ने तुम्हें सर पे भी मारा है, इसीलिए तुम पागलों की तरह मतलब बातें बड़बड़ा रहे हो, लगता है ना तुम्हारी सर पे चोट लग गई है या फिर तुम्हारा पेज ढीला हो गया है। तो मतलब वैशाली विराज को गुस्से से घूर रहे थे, तो विराज वैशाली को घूरने लगते हैं। वैशाली मतलब ऐसे कहती है, तो वैशाली अपना फेस बाहर की तरफ निकाल लेती है, मतलब विराज के ऐसे घूरने की वजह से वैशाली दूसरी तरफ देखने लगती है। तो विराज सीरियस होके कहता है कि तुम्हें मतलब सीरियसली पूछता है, वैशाली की तरफ देखता है और सीरियस होकर पूछता है कि तुम्हें पता है कि प्यार और मतलब कोई किसी के प्यार में पागल हो तो वो भूत कहाँ उतारा जाता है। काफ़ी ज़्यादा सीरियस होकर पूछता है कि कोई मतलब किसी के प्यार का भूत उतारने के लिए कि जगह के बारे में पता है तुमको वैशाली। तो वैशाली समझ जाती है कि आखिर विराज कहना क्या चाह रहा है। तो वो विराज को मतलब देख रही होती है, तो विराज उसी की मतलब उसी और उसकी और अक्षता की बात कर रहा था। तो वैशाली इससे पहले कुछ बोलती कि अक्षता की कॉल आ जाती है। कि वैशाली फ़ोन पे स्क्रीन पे नाम देखते हैं तो अक्षता का, तो उसकी आंखों में चमक आती है, मतलब कि वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है कि वो अक्षता से बात करने वाले। तो वो जल्दी जल्दी फ़ोन उठाती है और खुशी खुशी कहती है, तो खुशी खुशी फ़ोन उठाती है। तो अक्षता बहुत शांत होकर कहती कि वैशाली तुम मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रही थी। तो वैशाली कहती है कि मतलब उसकी बात बीच में ही काटते हुए कहती है कि पहले आप बताओ आप मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रही थी। तो अक्षता बहुत शांत लहजे में कहती है कि वो यहाँ पे ना नेटवर्क प्रॉब्लम था इसीलिए फ़ोन नहीं उठा, मतलब फ़ोन नहीं उठा पा रही थी। एक्चुअली फ़ोन मतलब आ ही नहीं रहा था, इतना ज़्यादा नेटवर्क प्रॉब्लम था। तो वैशाली कहती है कि अच्छा तो तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम इंडिया से बाहर जा रही हो। हाँ बिना बताए ऐसे चली गई और क्यों गई हो इंडिया से बाहर, तुमने मुझे बताया क्यों नहीं। तो अक्षता कहती है कि तुम ठीक हो। तो अक्षता मतलब उस बात का जवाब नहीं देना चाहती है, इसीलिए वो अपना सवाल बदल लेती है वैशाली से। और वैशाली का मतलब दिमाग भी थोड़ा सा दूसरी तरफ करने के लिए वैसे मतलब पूछती है। और वैसे भी अक्षता को वैशाली की काफ़ी ज़्यादा फिक्र भी हो रही थी, इसलिए अक्षता पूछती है तुम ठीक हो। तो वैशाली कहती कि हाँ मेरी जान मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हूँ पता है अक्षता, और thanks मुझे बचाने के लिए, अगर तुम ना होते ना तो पता नहीं वो लोग मेरा क्या हाल करते, मतलब कि तुम सोच भी नहीं सकते, अगर तुम ना होती ना तो फिर मुझे नहीं पता आज मैं कहाँ होती या फिर मेरा क्या हुआ होता। तो thanks मुझे बचाने के लिए। तो अक्षता कहती है कि मैं तुम्हें कुछ होने भी नहीं देती। तो वैशाली मतलब अक्षता कहती है कि मैं तुम्हें कुछ होने भी नहीं देती और जो तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा वैशाली, मैं उसे जीने भी नहीं दूंगी, मैं उसे कहीं का नहीं छोड़ूंगी, वो इस दुनिया में भी नहीं रहेगा और मैं उसका वो हाल करूंगी ना वो सोच भी नहीं सकता कि मेरे वैशाली को नुकसान पहुंचाने की कोई कोशिश करेगा तो मैं फिर उसका क्या हाल करूंगी तुम्हें पता है। तो ये सुन के वैशाली ब्लश करने लगती है, मतलब वो शर्माने लगती है, उसका चेहरा लाल हो जाता है, उसे काफ़ी अच्छा लगता है, मतलब ऐसा अक्षता उसकी इतनी ज़्यादा केयर फिक्र करती है तो उसका फेस पूरा ब्लश हो जाता है। तो विराज अपनी बहन को ऐसा शर्माते हुए देखता है और चिढ़ते हुए उससे पूछते हैं कि क्या तुम पागल हो गई हो जो ऐसे कर रही हो। तो वैशाली गुस्से से विराज को घूरने लगती है और कहती है कि मैं मेरे हस्बैंड से बात कर रही हूँ और तुम्हें कोई दिक्कत है क्या। तो विराज कहता है ओ हस्बैंड, ओ मुझे नहीं पता था कि लड़कियाँ भी किसी की हस्बैंड बन सकती हैं। तो विराज गुस्से से कहते हैं कि मुझे नहीं पता था कोई लड़की किसी लड़की के प्यार में इतना ज़्यादा पागल हो सकती है, मतलब कि लोग प्यार में ऐसे बिहेव करते हैं क्या। तो वैशाली कहते हैं यार देखो प्यार प्यार होता है, तो उसमें कोई लड़की लड़की की बात नहीं है, ठीक है। मैं मतलब कुछ प्यार होते हैं ना जिसमें जेंडर नहीं दिखा जाता, तो मैं समझ आ रही है। तो विराज कहता है अच्छा ठीक है, जेंडर को साइड हटाओ, मुझे ये बताओ क्या कोई किसी के प्यार में इस तरह बिहेव कर सकता है, मतलब ऐसे पागल हो सकता है क्या। तो वैशाली कहती है जिस दिन तुम्हें प्यार होगा ना तुम्हें पता चल जाएगा कैसा बिहेव होता है या फिर कैसा बिहेव नहीं होता, लोग कैसे बिहेव करते हैं। तो विराज कहता है कि लोग अगर प्यार में ऐसे तुम्हारी तरह पागल हो जाते हैं ना तो अल्लाह मतलब कि तो फिर मुझे प्यार नहीं करना। मतलब विराज चिढ़ते हुए कहता है कि मुझे ऐसे पागलपन में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मतलब किसी से प्यार करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है जिसमें हम ऐसे पागलों जैसी हरकत करें।
तो वैशाली विराज को घूरने लगती है। तो विराज को मतलब वैशाली घूरने लगती है, बट फिर वो विराज की बातों का जवाब नहीं देती है और मतलब विराज की बातों का जवाब नहीं देती है और मतलब कि फ़ोन फिर से कान में लगाती है, कहती कि अक्षिता वो विराज ना आज कुछ ज़्यादा बकवास कर रहा है, लगता है पागल हो गया है ये विराज, इसलिए कुछ ज़्यादा बोले जा रहा है, कब से मैं सुन रही हूँ इसकी बकवास। तो विराज चिढ़ते हुए कहते हैं कि वो इस अक्षिता के सामने मेरी बुराई कर रही है, इसकी इतनी हिम्मत। तो विराज गुस्से से घूरने लगता है उसको। तो अक्षिता कहती है ठीक है ठीक है, तुम अभी अपना ख्याल रखो और आराम से जाओ, मुझे भी कुछ डील फाइनल करना है, तो मुझे भी कुछ ज़रूरी काम है, तो मैं तुमसे बाद में बात करूँगी। तो वैशाली कहती है ठीक है मेरी जान, और आप भी अपना ख्याल रखना, लव you bye. तो अक्षिता कहती है और ऐसा कह के वो फ़ोन कट कर देती है।
तो फिर मतलब फ़ोन कट जाता है। तो विराज मतलब वैशाली फ़ोन कटने के बाद मतलब ऐसे फ़ोन कटने के बाद भी वैशाली घूरने लगती है फ़ोन को। तो फ़ोन कटने के बाद भी घूर रही होती है वैशाली। तो विराज देखता है और कहता है कि यहाँ से मेंटल हॉस्पिटल नज़दीक में ही है, तुम चाहो तो मैं तुम्हें लेके जा सकता हूँ। तो वैशाली कहती है मुझसे ज़्यादा तुम्हें जाने की ज़रूरत है। तो ऐसे ही दोनों भाई लड़ते झगड़ते सचदेव मैंशन में पहुँच जाते हैं। तो जैसे ही सचदेव मैंशन में पहुँचते हैं तो वैशाली जल्दी से कार से उतर जाती है, क्योंकि अब वो और ज़्यादा मतलब लड़ाई नहीं करना चाह रहे थे विराज से, तो वो उतर जाती है। तो वो अंदर जाती है और विराज भी अंदर जाता है। तो देखते हैं कि मैंशन का माहौल काफ़ी ज़्यादा मतलब अलग हो रहा रखा होता है, क्योंकि विराज को समझ आ जाता है कि लगता है मतलब जहाँ रास्ते में जो कुछ भी हुआ वो घर वालों को पता चल गया है, क्योंकि विराज ने रास्ते में उनकी गाड़ी देखी थी, वो शायद उनकी हेल्प के लिए आए होंगे। तो विराज और वैशाली अंदर आते हैं तो घर वाले काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हैं। तो दर्शन उनको देखती है तो बहुत ज़्यादा टेंशन में आते हैं। तो वो जल्दी से उन दोनों के पास आती है और कहती है कि तुम दोनों आ गए, तुम दोनों ठीक तो हो ना। तो विराज कहता है हाँ मैम, मतलब हाँ हम दोनों काफ़ी ज़्यादा ठीक है, मतलब हम दोनों को कुछ नहीं हुआ है, टेंशन मत लो आप माँ। तो वैशाली भी गर्दन हिला देती है कि हाँ वो ठीक है। तो विराज की माँ थोड़ा सा रिलैक्स फील करती है और फिर कहती कि तुम दोनों को किसने बचाया, हम मतलब कि हमारे आदमी तो काफ़ी ज़्यादा लेट पहुँचे, मैं अभी अभी गया है ना, तो तुम दोनों को किसने बचाया होगा, हमें पता चला कि तुम लोगों को किसी ने बचाया। तो वैशाली काफ़ी खुश होते हुए कहती है कि वो अक्षिता के आदमी थे, मतलब अभी तक उसने माँ नहीं कहा है। तो वो बोलती कि वो अक्षिता के बॉडीगार्ड्स थे जिन्होंने हमको बचाया। तो विराज कहते हैं कि अपने उस लड़की की तारीफ़ करते हुए ना एक मिनट पीछे नहीं हटते, एक कदम पीछे नहीं हटते, जहाँ मौका मिलता है बस उस अक्षिता के ही गाने गाने लगती है ये। तो वैशाली और विराज मतलब दोनों खड़े होते हैं तो उसकी माँ काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स फील कर रही होती है कि यार उनके दोनों बच्चे सेफ हैं, क्योंकि वो दोनों लोग मतलब काफ़ी ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं कि कहीं उन लोगों को कुछ हुआ ना हो। तो यार अक्षिता के लोग ना होते ना तो पक्का वैशाली के साथ पता नहीं क्या हो जाता, बट अच्छा हुआ अक्षिता हमेशा नज़र रखती है, ऐसा कभी कभी नज़र रखना भी ज़्यादा ज़रूरी होता है, फिर हम किसी प्रॉब्लम में भी किसी को बचा ही सकते हैं। तो फिर मतलब कुलदीप सचदेव होता है, वो पूछते हैं कि अच्छा तो वो लोग थे कौन जिन्होंने तुम लोगों पे हमला किया, तुम्हें पता है वो लोग कौन थे? वैसे तो हम पता लगा लेंगे बट तुम्हें पता है? विराज से पूछते कहते हैं। तो विराज कहता है कि नहीं पापा मुझे नहीं पता वो लोग कौन थे, बट मुझे लगता है कि वो लोग कोई लोकल गुंडे थे या फिर कुछ और थे। तो विराज नहीं बताना चाहता है, वो सच छुपाना चाहता है। तो वो वैशाली की तरफ ऐसे घूर रहा होता है कि यार प्लीज़ मत बताना, प्लीज़ अपना मुंह मत खोलना। तो वैशाली विराज को घूरने लगती है कि इतना झूठ बोल रहा है, इसकी हिम्मत नहीं हो रही कि वो सच बता दे। मतलब कि फिर वैशाली विराज को आंखें छोटी करके देखने लगते हैं। तो विराज जैसे बच्चों जैसा मुंह बना होता है कि यार प्लीज़ मत बताना वरना पापा मेरी क्लास लगा देंगे। तो वैशाली समझ जाती है। तो फिर वैशाली उसे घूरती है बट कुछ नहीं बताती। वहीं दूसरी तरफ अक्षिता रूस गई होती है। तो अक्षिता वहीं एक होटल के कमरे में बैठी होती है। तो यार जब से वो आई होती है ना, उसे एक मिनट चैन की सांस नहीं ली होती, मतलब कि उसे इतना ज़्यादा पता नहीं कौन सा काम होता है कि वो मतलब एक मिनट सुकून से नहीं बैठी होती। जब से आई होती है वो काम ही कर रही होती है, तो उसे चैन की सांस लेने की भी टाइम नहीं होता कि उतना ज़्यादा मतलब उसे काम होता है। अब फिर वहीं दूसरी तरफ मतलब अब अक्षिता को आया ना 2 दिन हो जाते हैं, मतलब 2 दिन हो जाता है अक्षिता को यहाँ पे आए हुए। तो 2 दिन बाद क्या होता है कि एक आदमी बैठा होता है जो कि मतलब उसके हाथों में सिगरेट जल रही होती है। तो वो बस कुछ सोच में ही पड़ा होता है, वो कुछ बोल नहीं रहा होता है। तो अभी उसके आदमी एक पास आते हैं और कहते हैं कि एक्चुअली ये बॉस बात ये है ना कि वो अक्षिता जिंदल यहाँ पे आ गई और जब से वो आई है ना हमारी सारी कंपनी ठप पड़ गई है, हमें ना कोई प्रोजेक्ट मिल रहा है ना कोई काम हो रहा है, मतलब हमारा सारा काम रुका पड़ा है।
तो वो आदमी गुस्से से उठता है चेयर से और कहता है कि वो यहाँ कब आई और आई तो हमें पता भी नहीं चला, और उसने आते ही हमारे सारे प्रोजेक्ट छीन लिए। उसने सारे मतलब कि जब से अक्षिता आई थी ना तो यार उस आदमी के सारे प्रोजेक्ट्स वगैरह सब कुछ जितने भी थे ना उसकी कंपनी के काम रोक पड़े थे, क्योंकि यार अक्षिता इतनी ज़्यादा टैलेंटेड थी कि सब उसी को अपनी प्रोजेक्ट्स दे रहे थे, उस पर ज़्यादा काम का भार आ रहा था। तो अब वैशाली भी अपनी शूटिंग्स में बिजी थी, काफ़ी ज़्यादा अच्छे से शूटिंग्स कर रही थी और अक्षिता की भी बात कम ही हो रही थी। तो वो अपनी शूटिंग्स ख़त्म करके चेयर पे बैठी हुई होती है, मतलब चेयर पे बैठी हुई होती है, तभी समीर आता है उसके पास, जो कि मतलब वैशाली वैसे अकेले बैठे हुए देखता है, तो चांस मारने आता है और वो पानी की बॉटल देते हुए कहता है कि यार वैशाली तुम तो सच में बहुत ज़्यादा एक्टिंग अच्छी कर लेती हो, मतलब कि मैं फिर से बोल रहा हूँ कि मुझे लगता है कि तुमसे मुझे एक्टिंग सीखनी चाहिए। तो वैशाली मुस्कुराती है और कहती है कि नहीं समीर ऐसी बात नहीं है, आपको पता है मैंने एक्टिंग करना आपसे ही सीखा है। तो समीर कपूर काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है और खुश होते हुए कहते हैं कि अच्छा सच में? तो वैशाली कहती है हाँ, आप जब से आपने इंडस्ट्री ज्वाइन की थी ना तब से मैं आपकी फ़ैन हूँ, मैंने आज तक आपकी एक भी मूवी मिस नहीं की है, मतलब मैं आपकी बहुत बड़ी वाली फ़ैन हूँ, मैं आपकी हर मूवीज़ देखती हूँ, मैं आपको बहुत पहले से जानती हूँ, जब से आपकी मतलब पहली मूवीज़, मतलब मैंने बहुत सारी मूवीज़ देखी है, आपने जब से ज्वाइन किया ना तब से मैं आपको जानती हूँ और आपकी फ़ैन हूँ। तो वो ब्लश करने लगता है, समीर ब्लश करने लगता है और काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं, मतलब काफ़ी अच्छा फील हो रहा होता है कि यार मतलब वैशाली उसकी फ़ैन है तो उसे काफ़ी अच्छा फील हो रहा होता है इस टाइम की thank God, मतलब वैशाली उसको अच्छे से जानती है। तो वो दोनों खुश होते हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे से गपशप कर रहे होते हैं। तो पास बैठी हुई नीता के बारे में मैंने बताया था कि मतलब वो उनकी को स्टार होती है और जो कि वैशाली से काफ़ी ज़्यादा जलती है। तो वो ऐसे समीर को और वैशाली को ऐसे मुस्कुराते हंसते बात करते हुए देखते कि काफ़ी ज़्यादा जेलस फील कर रही थी, काफ़ी ज़्यादा जल रही थी कि ऐसे कैसे हो सकते हैं, मतलब समीर उसको भाव भी नहीं देता और वो वैशाली के पीछे पीछे बढ़ता रहता है, घूमते रहता है। तो वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से से उन दोनों को घूर रही थी, जलन के मारे की कह रही थी यार इस वैशाली का कुछ तो करना पड़ेगा। तभी वैशाली मतलब कि विनीता की असिस्टेंट कॉफ़ी लेके आती है, तो वो कॉफ़ी को देखती है और वो स्माइल करती है, काफ़ी ज़्यादा चालू भर के स्माइल करती है। और वो कॉफ़ी लेके, कॉफ़ी का ट्रे लेके मतलब उसने असिस्टेंट को कहती है कि मेरे पीछे आओ, तो और वो कॉफ़ी का ट्रे लेके मतलब वैशाली और समीर की तरफ बढ़ती है और वैशाली और समीर की तरफ आती है और कहती है कि क्या आप दोनों गर्म गर्म कॉफ़ी पीना पसंद करेंगे। मतलब विनीता उन दोनों से पूछती है कि मतलब क्या आप लोग भी कॉफ़ी पीना पसंद करेंगे। तो वैशाली विनीता को देखती है और कहती है कि नहीं मैं कॉफ़ी नहीं पीऊँगी, मेरा बिल्कुल मन नहीं है पीने का। तो फिर समीर जब देखते हैं कि वैशाली नहीं पी रही है कॉफ़ी तो वो भी कहते हैं कि नो thanks, हम मुझे भी नहीं पीना, हम दोनों को नहीं पीना।
और ऐसा कह के समीर वैशाली की तरफ मतलब बात करने लगता है, वो विनीता को बिल्कुल इग्नोर कर देता है। तो विनीता को बिल्कुल इग्नोर कर देता है तो विनीता और ज़्यादा गुस्सा हो जाती है कि यार मतलब इन दोनों के लिए मैं कॉफ़ी लेके आई और ये दोनों इतना ज़्यादा एटीट्यूड दिखा रहे हैं। मतलब कि विनीता और ज़्यादा गुस्सा हो जाती है कि उन लोगों की हिम्मत कैसे मेरी बात को इग्नोर करने की, मैं खुद चल के इन लोगों के पास आई और ये लोग एटीट्यूड दिखा रहे हैं मुझसे। तो विनीता गुस्से से कॉफ़ी का मतलब एक कॉफ़ी अपने हाथ में लेती है और ज़ोर से कप को पकड़ती है और आगे की तरफ बढ़ती है और कॉफ़ी जाके वैशाली के ऊपर गिरा देती है। तो वैशाली को फील होता है कि यार उसकी मतलब बॉडी पे कुछ गर्म गर्म फील हो रहा है। तो वैशाली जैसे ही देखती है तो यार उसकी बॉडी पे कॉफ़ी गिरी होती है और कॉफ़ी काफ़ी ज़्यादा गर्म होती है, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म होती है, काफ़ी ज़्यादा हीट हो रही होती है। तो यार आधी कॉफ़ी वैशाली के कपड़ों पे गिरती है और आधी उसके हाथ पे, तो उसका हाथ बहुत ज़्यादा जलने लगता है। तो विनीता भी डरने की एक्टिंग कर लेती है कि यार उसने मतलब जानबूझ के नहीं किया, वो ऐसी एक्टिंग कर रही होती है कि यार जैसे उसने जानबूझ के नहीं किया, उसे काफ़ी ज़्यादा दुख हो रहा है कि वैशाली के हाथ पे कॉफ़ी गिर गई है। तो यार उसे काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है और मतलब तो कहती है ओ I am so sorry यार, मतलब कॉफ़ी गिर गया तुम्हारे हाथ पे, ओ शिट, मुझे पता नहीं था कि मतलब कॉफ़ी काफ़ी ज़्यादा फिसल गई मेरे हाथ से, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि तुम पे ऐसे कॉफ़ी गिर जाएगी, I am so sorry, I am so sorry, ऐसा बोल रही होती है। तो अब देखो आगे क्या होता है। ऐसे मतलब अब तो वैशाली का हाथ भी जल गया बेचारी का। ये मतलब समीर गुस्से से उठता है विनीता की तरफ देखता और कहती क्या तुम देख के नहीं चल सकती, अंधी हो क्या, तुम्हें दिखाई नहीं देता। तो समीर जल्दी से वैशाली के हाथ के ऊपर ठंडा पानी डाल रहा होता है और उसे नल के पास लेके जाता है और ठंडा पानी उसके ऊपर डालना स्टार्ट कर देता है। मतलब जहाँ पे उसने जला होता है वो हाथ तो मतलब उसे नल के नीचे लगा देता है और पानी स्टार्ट कर देता है। और थोड़ी देर मतलब फिर उसे काफ़ी ज़्यादा ठंडक महसूस होने लगती है, उसे काफ़ी ज़्यादा मतलब पेन हो रहा होता है, ऑब्वियसली कॉफ़ी बहुत ज़्यादा गर्म होती है तो वैशाली को लग जाती है जो मतलब बहुत ज़्यादा जल रही होती है। तो फिर समीर पूछते हैं कि वैशाली अब तुम ठीक हो ना यार, मतलब कि देखो ना कैसे हो क्या यार। तो समीर काफ़ी ज़्यादा टेंशन ले रहा होता है, मतलब उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है विनीता के ऊपर। तो फिर वैशाली रिलैक्स करते हुए कहती कि हाँ हाँ मैं ठीक हूँ, तुम टेंशन मतलब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे अब काफ़ी ज़्यादा अच्छा फील हो रहा है। तो समीर कहता है कि वैशाली तुम ठीक हो ना, तो वैशाली कहती है हाँ मैं ठीक हूँ। तो समीर कहता है कि चलो हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए, अगर तुम मतलब डॉक्टर के पास नहीं जाओगे ना तो तुम्हारे हाथ पे दाग हो जाएंगे, मतलब घाव हो जाएगा, जलने के निशान हो जाएंगे, जो कि मतलब तुम समझ सकते हो, तो मैं मतलब एक्ट्रेस होते यार, मतलब जलने का निशान हो जाएगा तो काफ़ी इश्यूज होंगे। तो वैशाली कहती है नहीं इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं ठीक हूँ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तभी पीछे से आवाज़ आती है कि किस चीज़ की ज़रूरत नहीं है, मुझे भी कोई बताएगा। तो ये विराज होता है, तो विराज आया होता है, तो वो पीछे से पूछता है कि यार किस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। तो वैशाली पीछे मुड़ती है तो देखती है कि विराज आया हुआ है। तो विराज जो कि मतलब वो देखता है, जब वो देखता है ना तो समीर ने मतलब वैशाली का हाथ पकड़ा होता है, मतलब उसने मतलब अभी हाथ धुला रहा होता है तो समीर अभी भी उसी का हाथ ही पकड़ा हुआ होता है, मतलब वो हाथ पकड़ के धुला रहा होता है। तो यार अक्षिता ये देखती है ना तो पक्का मतलब समीर का मुंह तोड़ देती, बट अक्षिता नहीं है तो इसलिए समीर कपूर बच गया है। तो फिर अब देखो विराज कैसे रिएक्ट करेगा। तो वैशाली हैरान के पूछती कि विराज तुम यहाँ क्या कर रहे हो, मतलब कि वैशाली शॉक जाती कि मतलब विराज उसके शूटिंग लोकेशन पे क्या कर रहा है। तो विराज पास आता है उसके, तो मतलब समीर ने उसका हाथ पकड़ा होता है ना, तो विराज देखते हैं कि समीर ने उसका हाथ पकड़ा है, तो वो गुस्से से समीर की तरफ देखता है और उसका वैशाली का हाथ पकड़ के विराज मतलब वैशाली को अपनी तरफ खींच लेता है और विराज का हाथ मतलब उसके हाथ से छीन लेता है वैशाली को अपनी तरफ। तो अब मैं आगे बताऊंगी, मतलब फिर विराज उसका हाथ देखने लगते हैं जहाँ पे उसका हाथ जला होता है। तो यार आगे की कहानी मैं नेक्स्ट पार्ट में बताऊंगी। I hope ये पार्ट आप लोगों को पसंद आएगा। तो यार अगर ये पार्ट पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करना। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्या होने वाला है। तो यार ऐसे मेरी वीडियोस को प्यार देते रहना और फिर क्या है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, मिलते हैं, बाय बाय, टाटा। और क्या बोलूँ।